हेलो गाइज, मेरा नाम है HIMANSHU और आप देख रहे हैं WRESTLEALERT. सो गाइस, जैसा कि इस वीक के मंडे नाइट Raw का एपिसोड होने वाला है नाइट ऑफ चैंपियन से पहले का सेकंड लास्ट Raw, एंड इस Raw के लिए WWE ने कई सारे बड़ी चीजें अभी से ही कर दी है ऑफिशियल। एंड आज की इस वीडियो में यही बात करने वाला हूं कि हमें क्या कुछ देखने को मिलने वाला है इस वीक के मंडे नाइट Raw के एपिसोड में। तो सबसे पहली चीज जिसे WWE ने कर दी है ऑफिशियल इस वीक के Raw के लिए वो है इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन गुंथर का डेब्यू। अब जैसा कि गुंथर पहले स्मैकडाउन में थे बट अब वो ड्राफ्ट हो चुके हैं Raw में, यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप, और वो खुद आ चुके हैं Raw में। और एक्सपेक्टेड है कि गुंथर नाइट ऑफ चैंपियंस का पार्ट रहते हुए दिख सकते हैं। अब आप सब यही सोच रहे होंगे वहां पर वो अपनी चैंपियनशिप किसके अगेंस्ट करने वाले डिफेंड। तो गाइस उसके लिए इस वीक के Raw में हमें देखने को मिलने वाला है एक बैटल रॉयल, और जो भी उस बैटल रॉयल को जीतेगा वो बनेगा number one contender intercontinental championship के लिए। और मे भी हो सकता है इस वीक के Raw में ही हमें इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का मैच ऑफिशियल होते हुए दिख जाए नाइट ऑफ चैंपियंस के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट थिंग WWE ने कर दी है ऑफिशियल वो ये है कि हमें कोडी रोड्स रिस्पॉन्ड करते हुए दिखने वाले हैं ब्रॉक लेसनर के अटैक एंड उनके चैलेंज को। जैसा कि आप सब जानते ही हो कोडी रोड्स शामिल थे वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के टूर्नामेंट में, बट फर्स्ट राउंड में ही ब्रॉक लेसनर ने उन पर अटैक कर कर उन्हें मैच से कर दिया बाहर, यानी कि वो एडवांस नहीं कर पाए टूर्नामेंट में। और ब्रॉक लेसनर ने एक और मैच के लिए चैलेंज कर दिया उन्हें नाइट ऑफ चैंपियंस के पेपर व्यू में। फिर बाद में Raw में कोडी रोड्स ने चैलेंज एक्सेप्ट भी कर लिया एंड इनका मैच हमें ऑफिशियल होते हुए दिखा night of champions pay per view के लिए। तो इस वीक के Raw में आप सबको कोडी रोड्स का प्रोमो सेगमेंट देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर काफी फैंस को डाउट है फिर से क्या WWE नॉर्मली मैच करवाने वाली है या फिर हमें कुछ स्टिपुलेशन रहते हुए दिख सकती है। तो वो चीज आप सबको इस वीक के Raw में होते हुए दिख जाएगी क्लियर, क्योंकि मैच इनका ऑलरेडी हो चुका है ऑफिशियल। और इस वीक के Raw में अगर कोडी रोड्स इसके बारे में फिर से बात करने आ रहे हैं तो जरूर से वो हमें इस मैच में कुछ स्टिपुलेशन डिमांड करते हुए दिख सकते हैं। और ब्रॉक लेसनर के इस Raw में आने के चांसेस तो कम ही है, लेकिन हाँ सरप्राइज अगर WWE कुछ देना चाहती है तब हो सकता है। वैसे आप क्या चाहते हो Brock Lesnar versus Cody Rhodes के सेकेंड मैच में हमें कौन सा स्टिपुलेशन लगते हुए दिखे, वो जरूर से नीचे कमेंट कर कर बताना। इसके बाद नेक्स्ट थिंग जिसे WWE ने कर दी है ऑफिशियल वो है एक singles match Shinsuke Nakamura versus the Miz के बीच। जैसा कि ये दोनों भी शामिल थे वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के टूर्नामेंट में, बट दोनों ही हो गए बाहर। और फिर बैक स्टेज मिज ने शिंस्के नाकामुरा को एक टीम में आने को बोला, लेकिन शिंस्के नाकामुरा ने वन ऑन मैच he confirm कर दिया मिज के साथ। और एक्सपेक्टेड ये कि यहाँ पर हमें शिंस्के नाकामुरा हराते हुए दिखने वाले हैं the Miz को। इसके बाद नेक्स्ट थिंग जिसे WWE ने कर दी है ऑफिशियल वो ये है कि हमें बैकी लिंच बात करते हुए दिखने वाली है ट्रिश स्ट्रेटस के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हो ट्रिश स्ट्रेटस ने धोखा दिया था बैकी लिंच को, बट लास्ट वीक के Raw में बैकी लिंच का हमें रिटर्न देखने को मिला एंड उन्होंने आकर अटैक किया ट्रिश स्ट्रेटस पर। और लास्ट वीक के Raw में वो ज्यादा कुछ कह नहीं पाए, बट इस वीक के Raw में हमें उनका प्रोमो सेगमेंट देखने को मिलने वाला है। और मे बी बैकी लिंच हमें ट्रिश स्ट्रेटस को एक मैच के लिए चैलेंज करते हुए दिख सकती है night of champions pay per view के लिए। इसके बाद नेक्स्ट मैच हमें देखने को मिलने वाला है वुमेन्स टैग टीम चैंपियनशिप के लिए Liv Morgan and Raquel versus Sonya Deville and Chelsea Green के बीच। तो इस मैच का ज्यादा कोई मतलब है नहीं कौन जीतता है कौन नहीं, ज्यादा चांसेस चैंपियनशिप रिटेन होने के ही है। वहीं आप सबको पता ही है वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के टूर्नामेंट में सेथ रॉलिंस Raw की तरफ से पहुंच चुके हैं फाइनल्स में और एजे स्टाइल्स स्मैकडाउन की तरफ से, एंड इनका मैच हो चुका है नाइट ऑफ चैंपियंस के लिए ऑफिशियल, यानी कि इन्हीं दोनों में से कोई हमें बनते हुए दिखने वाला है वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन। सो जैसा कि वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप तो Raw की रहने वाली है, तो एक्सपेक्टेड है कि इस वीक के Raw में आप सबको एजे स्टाइल्स भी देखने को मिल सकते हैं सेथ रॉलिंस को कन्फ्रंट करते हुए, जहां पर इनके बीच हमें कोई प्रोमो सेगमेंट देखने को मिल सकता है या फिर क्या पता हमें ब्रॉल वगैरह देखने को मिल जाए। वहीं बात कर ली जाए दी ब्लड लाइन के बारे में, तो आप सबको पता ही है लास्ट स्मैकडाउन में हमें Roman Reigns का रिटर्न देखने को मिला एंड उन्होंने रिटर्न करते ही एक काफी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी कि वो एंड सोलो सिकोआ एक टैग टीम मैच में कंपीट करने वाले Sami Zayn and Kevin Owens के अगेंस्ट नाइट ऑफ चैंपियंस में अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। और जैसा कि आप सबको पता ही है अभी अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप है मंडे नाइट Raw पर, और सभी को ऐसा लग रहा है कि अब ड्राफ्ट वाला रूल लागू हो चुका है तो हमें ब्लड लाइन Raw में आते हुए नहीं दिख सकती है। लेकिन आप सबको बता दूं इस वीक के स्मैकडाउन में आप सबको Sami Zayn and Kevin Owens देखने को मिलने वाले हैं जो कि Raw के सुपरस्टार है, तो फिर ब्लड लाइन Raw में क्यों देखने को नहीं मिल सकते? यानी कि जब Raw की टीम और स्मैकडाउन की टीम के बीच में फ्यूड हो चुका है स्टार्ट, तो एक्सपेक्टेड है ब्लड लाइन आप सबको इस वीक के Raw में अटैक करने की कोशिश करते हुए दिख सकती है Sami Zayn and Kevin Owens पर। अब क्या वहां पर सोलो सिकोआ एंड उसोस ही रहते या फिर Roman Reigns भी मौजूद रहते, वो देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। और नाइट ऑफ चैंपियंस अब ज्यादा दूर भी नहीं है, यानी कि ये सेकंड लास्ट Raw होने वाला है, तो एक्सपेक्टेड है कि एक ना एक Raw में आप सबको ब्लड लाइन देखने को मिलने वाली है। सो गाइस यही वो कुछ बड़ी चीजें थी जो कि आप सबको इस वीक के मंडे नाइट Raw में देखने को मिल सकती है। लेकिन आप सब मुझे ये कमेंट कर कर जरूर से बताना आप इस वीक के Raw में किस चीज के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड है। इसके अलावा अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में।